नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel पर। इस वीडियो में हम पुरानी हिंदी यानी प्रारंभिक हिंदी क्या थी उसको पढ़ने वाले हैं। ओके, तो शुरू करते हैं साथियों। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने परवर्ती अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी कहा है, यानी अपभ्रंश के बाद जो भी हिंदी आई, चाहे वो अवहट्ट थी या कोई भी, उसको ही पुरानी हिंदी कहा, इसको प्रारंभिक हिंदी भी कहा जाता है। आगे आठवीं नौवीं शताब्दी में सिद्धों की भाषा में हमें अपभ्रंश से निकलती हिंदी स्पष्टतः दिखाई पड़ती है। कुछ विद्वानों ने पुष्यदंत को हिंदी का कवि कहा है, लेकिन वे निसंदेह अपभ्रंश का या अपभ्रंश के कवि हैं। उनकी कृतियों में कहीं-कहीं विकासमान हिंदी के प्रयोग अवश्य मिलते हैं। प्रेमचर पयमचरियों में भी उदयमान हिंदी के शिटपुट उदाहरण मिलते हैं। विद्यापति और ज्योतिश्वर ठाकुर के यहाँ भी पूर्वी हिंदी के बीज मिल जाते हैं। नाथों और जोगियों की वाणी में आरंभिक हिंदी का निखरा हुआ रूप दिखाई देता है। खड़ी बोली का दक्षिणी रूप आरंभिक हिंदी के लिहाज से अधिक परिष्कृत रहा। सरफुद्दीन वो अली तेरह सौ तैंतालीस ईस्वी में मृत्यु हुई इनकी। उन्होंने लिखा, सज्जन सकारे जाएंगे, नैन मरेंगे रोए, विधना ऐसी रैन है रैन कर भोर कौन कंधो ना होए। आगे साथियों, शुद्ध खड़ी बोली के प्रारंभिक नमूने खुसरो की शायरी में मिलते हैं। हरदेव बाहरी हरदेव बाहरी अच्छे आलोचक हैं हिंदी के। ये कहते हैं कि अंत है अतः हम डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त और डॉक्टर कैलाश चंद्र भाटिया के विचार से सहमत है कि रोड कवि कृत राउल वेल एक मात्र कृति है जिसमें एक भाषा के लक्षण मिलते हैं। आगे अवधी, खड़ी बोली और दखनी किसी का भी एक भाषी ग्रंथ 1250 ईस्वी से पहले का उपलब्ध नहीं और ना ही और यही तीन भाषाएं ऐसी हैं जिनकी परंपरा आगे चली है। कहने का तात्पर्य है कि अवधी, खड़ी और दखनी, जो खड़ी बोली का एक रूप था दखनी हिंदी, इसका कोई भी ग्रंथ एक भाषी ग्रंथ यानी एक कोई भी ग्रंथ जो है बारह सौ पचास से पहले का नहीं मिलता है। तो तय है कि ये तीनों भाषाएं ही प्रारंभिक हिंदी, जो पुरानी हिंदी के लिए बहुत बड़ा योगदान देकर गई हैं। ठीक है।